हेलो दोस्तों, आज मैं आपको GSTR 1 कैसे फाइल करते हैं उसका फुल प्रोसेस मैं आपको बताने वाला हूँ विथ HSN code. जी हाँ, HSN code के साथ मैं आपको GSTR 1 file करके दिखाऊंगा। इस वीडियो को देखने के बाद आप अपना खुद से GSTR 1 file कर सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। सबसे पहले आपको GST के ऑफिशियल साइट पे आ जाना है, जिसका लिंक आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। उसके बाद आपको राइट में लॉगिन का ऑप्शन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करेंगे और अपना यूजर नेम, पासवर्ड और कैप्चा फिल करके लॉगिन कर लेंगे। वो आपका GST यहाँ से लॉगिन हो चुका है। तो आप देख सकते हैं मेरा यहाँ अगस्त मंथ का GSTR 1 and 3 भी दोनों ड्यू दिखा रहा है, यानी येलो है यानी ड्यू है, ठीक है। तो आपको नीचे आना है और रिटर्न डैशबोर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपको सबसे पहले अपना क्वार्टर सेलेक्ट करना है, उसके बाद आपको मंथ सेलेक्ट करना है। तो मैंने अगस्त मंथ का करना है और सर्च पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपको यहाँ से नीचे आना है। आप देख सकते हैं GSTR 1 मैंने अभी 11 तारीख को फाइल होता है, सितंबर का 11 तारीख को, यानी अगस्त का मंथ का आप GSTR 1 11 तारीख सितंबर को तक फाइल कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको प्रिपेयर ऑनलाइन पे वाले ऑप्शन पे जाके क्लिक करना है। यहाँ दो ऑप्शन मिलते हैं, ऑनलाइन ऑफलाइन। आपको ऑनलाइन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। फिर आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ बी टू बी सबसे आगे में जो फोर ए का और टेबल दिख रहा है वो आपको बी टू बी का ऑप्शन दिख रहा है, यानी आप किसी रजिस्टर्ड पर्सन को अगर माल बेच रहे हैं जिसका GST नंबर है तो वहाँ बी टू बी डालेंगे। और बी टू सी में किसको डालेंगे, 7 नंबर टेबल जिसको दिख रहा है, यानी जिसको आप कैश में सेल कर रहे हैं वहाँ बी टू सी में डालेंगे। तो मैं आपको सबसे पहले बी टू बी वाले इनवॉइस पे क्लिक करके दिखाता हूँ। इस पर क्लिक करेंगे और ऐड रिकॉर्ड वाले ऑप्शन पे जाके क्लिक करेंगे, ठीक है। उसके सामने आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। अब आपको GST नंबर डालना है पार्टी का जिसको आपने माल बेचा है। तो मैं आपको यहाँ से टैली प्राइम पहले खोल लेता हूँ, यहाँ से ओपन कर लेता हूँ और सेल्स वाले ऑप्शन पे चले जाते हैं, ठीक है। तो आप टैली प्राइम में जिस मंथ का सेल है, जैसे अगस्त मंथ का मैं फाइल कर रहा हूँ, जैसे ये अमित हार्डवेयर है, ठीक है। इसका मैं GST नंबर मैंने यहाँ प्रोफाइल में डाल के रखा है, तो यहाँ प्रोफाइल से मैं कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। ऑटोमेटिक नाम आ जाएगा। फिर आपको इनवॉइस नंबर डालना है, तो आप टैली में जाइएगा तो उस जिसका इनवॉइस नंबर आपको दिखेगा 178 है, तो 178 यहाँ डाल देंगे। इनवॉइस का डेट डाल देंगे 5 अगस्त है, ठीक है। उसके बाद क्या करना है आपको, टोटल इनवॉइस वैल्यू, तो आप देख सकते हैं टोटल इनवॉइस मतलब विथ GST सबसे नीचे में दिख रहा है, उस अमाउंट को यहाँ डाल देना 8001 रुपया।
उसके बाद जिस रेट से आपने माल बेचा है उस रेट पे जाके आपको विदाउट जीएसटी आपको ग्रॉस सेल्स वैल्यू डालना है, मैं विदाउट जीएसटी। तो यहाँ देख सकते हैं सेवन सिक्स टू जीरो मैंने डाला है, जीएसटी अमाउंट मैच करा लीजिएगा और उसके बाद सेव पे क्लिक कर देंगे। इस तरह आप आपने एक इनवॉइस को ऐड कर लिया, यहाँ से बैक कर लेंगे। आप देख सकते हैं अमित हार्डवेयर का एक इनवॉइस यहाँ ऐड हो चुका है, उसका जीएसटी नंबर है, नाम है, देख सकते हैं। प्रोसेस इनवॉइस पे जाके आप वहाँ पर चेक करेंगे। अब मैं दूसरा एक आपको एग्जांपल देके दिखाता हूँ, ठीक है। तो मैं किसी एक और पार्टी का आपको यहाँ डाल के दिखाता हूँ। तो इस पर एक राधे से मैं भगवान दास का है, ठीक है। इस पार्टी का प्रोफाइल में भी मैंने जीएसटी नंबर डाल के रखा है, तो इसको यहाँ से कॉपी कर लेंगे और ऐड रिकॉर्ड पे जाना है और यहाँ पर आपको फिर से यहाँ पेस्ट कर देंगे जीएसटी नंबर इस पार्टी का। टैली प्राइम से आपको कॉपी करना है, आप पेस्ट कर देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ करना है इनवॉइस नंबर फिर से डाल लेंगे, तो आप बैक करेंगे तो यहाँ इनवॉइस नंबर दो सौ दो है तो डाल लेंगे, उसका इनवॉइस डेट डाल देना है, तेईस अगस्त है, ठीक है। तो तेईस अगस्त मैंने डाल दिया। टोटल इनवॉइस वैल्यू मतलब विथ जीएसटी। तो देख सकते हैं लास्ट में आप देख सकते हैं राइट का पूरा अठारह चार सौ अस्सी पूरा विथ जीएसटी डाला हुआ है। अब जिस रेट से माल बेचा नहीं, फाइव परसेंट रेट से मैंने माल बेचा है, तो वहाँ फाइव परसेंट पर जाके आपको अमाउंट डाल देंगे तो ऑटोमेटिक टैक्स कैलकुलेट हो जाएगा, सेव पे क्लिक कर देंगे। मान लीजिए इस पार्टी को आपने और भी माल बेचा है, ठीक है, तो आपको क्या करना है, आपको इसी पे फिर से बैक करना है। और देखिए राधेश्याम अग्रवाल को मैंने भगवान दास को फिर से दूसरा माल दो सौ सात नंबर इनवॉइस बेचा है, तो इस पर भी क्या करना है, आपको इनवॉइस नंबर दो सौ सात नंबर डाल देंगे। यहाँ पर आपको टैली प्राइम से ही चलना है, एकदम स्टेप बाय स्टेप, आपको अच्छे से समझ में आएगा। उसके बाद आपको यहाँ डेट डाल देना है, इनवॉइस वैल्यू आपको मैंने बताया था विथ जीएसटी रहेगा, ठीक है, ये अमाउंट डाला आएगा यहाँ से। कोई भी कन्फ्यूजन हो आपको तो प्लीज़ मुझे कमेंट करें, मैं हर किसी को रिप्लाई करता हूँ, ठीक है। फाइव परसेंट रेट से मैंने माल बेचा है तो मैंने यहाँ वैल्यू डाला और उसका टैक्स कैलकुलेट हो गया ऑटोमेटिक और सेव पे क्लिक कर दिया। इस तरह आप अपना यहाँ मैंने एक और इनवॉइस यहाँ ऐड करके मैं आपको दिखाता हूँ। मैंने इसका दो इनवॉइस पहले ऐड किया था, एक इनवॉइस मैं आपको और ऐड करके दिखाता हूँ ताकि आपको क्लियर समझ में आ जाए। दो सौ नौ नंबर मैंने फिर से माल बेचा, दो सौ नौ नंबर इनवॉइस में डेट फिर से डाल लेना है आपको तीस अगस्त। उसके बाद आपको टोटल इनवॉइस वैल्यू डाल लेना है, ठीक है। तो आठ हज़ार एक रुपया विथ जी एस टी ये अमाउंट लेना है। उसके बाद क्या करना है, फाइव परसेंट रेट पे जाना है और उसके बाद आपको विदाउट जी एस टी डाल देना है अमाउंट, जी एस टी ऑटोमेटिक कैलकुलेट हो जाएगा, सेव पे क्लिक कर देना है।
इस तरह मैंने राधे राधे श्याम भगवान दास का मैंने तीन इनवॉइस यहाँ सेव करके आपको दिखाया है। अब मैं यहाँ से बैक कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हैं मैंने एक पहले किया था राधे श्याम भगवान दास का, मैंने तीन किया है यहाँ पर, ठीक है। इस तरह आप अपने जितने भी पार्टी को यहाँ ऐड करना चाहते हैं ऐड कर ले टैली प्राइम से। तो मैं देख सकता हूँ मैंने इतने पार्टी को यहाँ ऐड कर लिया है बी टू बी में। अब यहाँ से बैक आ जाते हैं, मेरा बी टू बी कंप्लीट हो गया है, ठीक है। उसके बाद मैं आपको बी टू सी पे आपको क्लिक मैंने करके क्लिक करके दिखाता हूँ। बी टू सी किसका है दोस्तों, याद रहे कैश सेल्स जिसको आपने किया है उसको आपको बी टू सी में डालना है। तो यहाँ add record B to C पे क्लिक करेंगे, फिर ऐड रिकॉर्ड पे जाएंगे, फिर आपको क्या करना, प्लेस ऑफ सप्लाई आपको जहाँ पर जो स्टेट पे आप रहते हो वही स्टेट ले लेना है। टैक्सेबल वैल्यू मतलब विदाउट जीएसटी, ठीक है। तो मैंने कैश सेल्स को फिल्टर कर लिया है, यहाँ देख सकते हैं मेरा बिरानवे हज़ार पाँच सौ सतासी का मैंने कैश सेल किया है, ठीक है। तो उस बिरानवे हज़ार पाँच सौ सतासी को अमाउंट को यहाँ डाल देंगे। उसके बाद जैसे आप अमाउंट डाल देते हैं, ये अमाउंट जो रहेगा टैक्सेबल वैल्यू विदाउट जीएसटी रहेगा, ठीक है। जीएसटी आपको नीचे डालना है। अब रेट किस रेट से आपने यहाँ पर माल बेचा था, तो फाइव परसेंट अगर है तो फाइव परसेंट डालिए, अगर अठारह परसेंट है तो अठारह परसेंट डालना है। उसके बाद आपको सेंट्रल टैक्स और स्टेट टैक्स आपको कैलकुलेट हो जाएगा और सेव वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। देख देख सकते हैं मेरा बी टू सी सेव हो चुका है। बैक करेंगे, देख सकते हैं यहाँ सामने दिख रहा होगा कि आपने इतने लोग को इतने का कैश सेल किया है। यहाँ से बैक कर लेंगे आपको। अब मेरा बी टू बी भी मैंने कंप्लीट कर लिया, बी टू सी भी कंप्लीट कर लिया, ठीक है। अब मैं आपको तेरह नंबर यानी टेबल यानी डॉक्यूमेंट इशू वाला फिल करके दिखाता हूँ। ये भी बहुत मैंडेटरी है, इसको फिल करना ज़रूरी है, अदरवाइज़ आपको डिमांड आ सकता है, नोटिस आ सकता है, ठीक है। तो एच एस एन कोड वाला भी मैं इसके बाद बताऊंगा आपको, पहले आपको डॉक्यूमेंट इशू वाला मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं टैली प्राइम में आपने जितने नंबर सीरियल से आपका वाउचर नंबर देख सकते हैं स्टार्ट किया है, उसको इनवॉइस भी बोलते हैं, इनवॉइस नंबर। तो मैंने 178 से स्टार्ट किया, 209 तक ख़त्म किया है। तो टोटल नंबर ऑफ इनवॉइस जितना है वहाँ 32 है, डाल सकते हैं। अगर आपका कैंसिल हुआ है कोई इनवॉइस तो कैंसिल डाले, अदरवाइज छोड़ दे, ठीक है। डालने के बाद आपको क्या करना है, नीचे जाना है और सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। मैंने आप जीएसटी डिपार्टमेंट को ये बताना चाह रहे हैं कि मेरा इतना नंबर सीरियल से इतना नंबर सीरियल तक बिल कटा है और कोई मेरा बिल नंबर कैंसिल नहीं हुआ है, ठीक है। आप ये फिल करने का यही पर्पस है।
अब यहाँ से बैक आ जाते हैं। तो मेरा तीन टेबल मैंने कंप्लीट कर लिया। अब मैं आपको मेन सबसे इम्पोर्टेंट जो है H S N wise summary, ठीक है, ये डालना बिल्कुल ही मैंडेटरी है। अगर आप इसे बिना डाले अगर आप सबमिट करते हो GSTR 1 तो आपको इन फ्यूचर आपको नोटिस आएगा ही आएगा और उस पर फिर पेनल्टी या इंटरेस्ट भी लगता है। तो आपको एच एस एन वाले ऑप्शन पे जाना है। अब यहाँ आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपने जो प्रोडक्ट सेल किया है उस प्रोडक्ट का एच एस एन कोड यहाँ सबसे पहले फिल कर देंगे। डिस्क्रिप्शन में ऑटोमेटिक नाम आ जाएगा। उसके बाद उसका क्या करना है, यूनिट आपको करना है, यूनिट सेलेक्ट करना है। तो आपने उस प्रोडक्ट को किलोग्राम में किया था या पीसेस में किया था, लीटर में किया था, तो मैंने इस प्रोडक्ट को किलोग्राम में सेल किया है, ठीक है। अब कितने किलोग्राम मैंने सेल किया है, टोटल क्वांटिटी आपको यहाँ सबमिट कर देना है। और उस क्वांटिटी के अगेंस्ट में आप कितना उसको सेल कर रहे हो, टोटल टैक्सेबल वैल्यू मैंने विदाउट जीएसटी, ये जो अमाउंट मैंने डाला है विदाउट जीएसटी डाला है, ठीक है दोस्तों। फिर रेट कितना है फाइव परसेंट के हिसाब से, और उस पर इंटीग्रेटेड टैक्स अगर है तो डाले, अदरवाइज सेंट्रल टैक्स और स्टेट टैक्स डाल के नौ नौ ढाई ढाई परसेंट डालकर आपको यहाँ से ऐड कर देना है। तो मेरा इंटीग्रेटेड टैक्स भी था, उसके बाद आपका यहाँ पर ढाई परसेंट और ढाई परसेंट मैंने स्टेट टैक्स और सेंट्रल टैक्स डाल लिया, ठीक है। अब यहाँ से ऐड कर दिया मैंने, तो आप देख सकते हैं मैं रिक्वेस्ट यहाँ से एक्सेप्ट हो गया। फिर यहाँ से सेव कर देना है आपको फिर से। तो मेरा रिक्वेस्ट एक्सेप्टेड सक्सेसफुली हो गया मेरा यहाँ से ऐड। फिर से मैं आपको दूसरा प्रोडक्ट उसका एच एस एन कोड यहाँ डालना है, ठीक है। तो दूसरा प्रोडक्ट का एच एस एन कोड यहाँ डालेंगे, डिस्क्रिप्शन में ऑटोमेटिक आ जाएगा। ई यू क्यू सी यानी आपका यूनिट यहाँ डालना है कि आप उस प्रोडक्ट को किस, तो यहाँ मैं मैट्रिक टन में सेल करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आपको total quantity, total taxable value उसका डाल देना है, उसका रेट डाल देना है, और उसके बाद आपको यहाँ इंटीग्रेटेड टैक्स और स्टेट टैक्स और सेंट्रल टैक्स अगर है तो डाल दीजिए। तो यहाँ बाईस हज़ार का मैंने टैक्सेबल वैल्यू है, तो बाईस हज़ार पे आपको क्या करना है, ढाई परसेंट और ढाई परसेंट दोनों डालना है, ठीक है। तो यहाँ दोनों डाल ले और फिर से यहाँ ऐड पे क्लिक कर देना है डालकर। तो मैंने सेंट्रल टैक्स पे डाल लिया, फिर स्टेट टैक्स पे डाल दिया, ढाई परसेंट यहाँ डाला, ढाई परसेंट यहाँ डाला और ऐड पे क्लिक कर दिया मैंने। तो इस तरह मैंने दो प्रोडक्ट को आपको यहाँ सामने दिखाया, इसको भी फिर सेव कर देंगे।
अगर आपको बाद में चल के कोई एडिट करना है तो आप नीचे जाके पेंसिल वाले कर्सर पे जाके एडिट कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि आप सेव कर देने के बाद आपको फिर से एडिट नहीं होगा। तो यहाँ मैंने जितने भी प्रोडक्ट थे मैंने सबको यहाँ पर डाल लिया। इसी तरह अब आपको एक एक करके डालते जाना है, ठीक है। तो मैं एक ध्यान रहे दोस्तों कि सेंटर टैक्स, स्टेट टैक्स आपका जो भी वैल्यू आ रहा है वो GSTR 1 में आपने जो भी डिटेल डाला है उससे मैच करना चाहिए, ठीक है। आपका जितना जो भी एच एस एन वाइज जो टैक्स बन रहा है वो आपका जी ऊपर में जो बी टू बी या बी टू सी से मैच करना चाहिए, अदरवाइज आपका डेफर करने पे नोटिस आ जाएगा, ठीक है। तो मैंने यहाँ सब कुछ फिल कर लिया है, मैंने सब टेबल मैंडेटरी टेबल को यहाँ फिल कर लिया है, ठीक है। अब आपको यहाँ कुछ भी नहीं करना है और जनरेट समरी पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपका रिक्वेस्ट चला जाएगा। अब आपको 2-3 सेकंड बाद क्या करना है, रिफ्रेश बटन राइट में है उस पर आपको क्लिक करना है। तो आपका रिफ्रेश बटन हो गया। अब आपको क्या करना है, नीचे आना है, अब प्रोसीड टू फाइल यानी समरी, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करना है, नीचे आना है। जैसे आप नीचे आओगे फाइल स्टेटमेंट का ऑप्शन होगा, टैक्स आप मैच करवा ले अपना टैली प्राइम से, ठीक है, कि सब कुछ ओके है। उसके बाद फाइल स्टेटमेंट पर क्लिक करेंगे, आई या we here Y पे क्लिक करेंगे, ऑथराइज पर्सन का नाम लेंगे और दो ऑप्शन से आपको अपना G S T R one verify करना है, एक ई वी सी यानी ओ टी पी के थ्रू और डी एस सी। तो आप ई वी सी के थ्रू करिए, ई वी सी पे क्लिक करेंगे, आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओ टी पी आएगा, उस ओ टी पी को यहाँ फिल करें और वेरीफाई पे क्लिक कर दें। इस तरह आप अपना GSTR 1 बहुत ही आसान तरीके से फाइल कर सकते हैं। बहुत ही आसान तरीका है। कोई भी प्रॉब्लम हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करें, मैं हर किसी को रिप्लाई करता हूँ, ठीक है दोस्तों। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मैं इस तरह का वीडियो हमेशा लाते रहता हूँ। थैंक यू दोस्तों, धन्यवाद।